Welcome to my channel. Thumbnail देख ही लिया होगा आप लोग को, पता तो चल ही गया होगा कौन सा लुक मैं क्रिएट करने जा रही हूँ। Easy Indian makeup look tutorial. तो step by step skin prep कर रखी थी, मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर रखा था, तो मैंने प्राइमर अप्लाई किया। सस्ता से सस्ता अफोर्डेबल प्राइस का सारा प्रोडक्ट है, कोई भी महंगा नहीं है, ठीक है। प्राइमर एस क्यू का मैंने यूज़ किया, सारा लिंक मैं डाल दूँगी। प्राइमर के बाद रेस्ट देना अपने स्किन को थोड़ा सा, फिर उसके बाद फाउंडेशन अप्लाई किया। मैंने फाउंडेशन की जगह टिंट अप्लाई किया, बट टिंट में भी मैंने सीरम अप्लाई कर लिया, बहुत स्मूथ हो जाता है। मैंने सीरम अप्लाई किया और देखो यार कितने स्मूथली ब्रश से, अब मैं ब्लेंडर से कम ब्रश से ज़्यादा अच्छा ब्लेंड कर लेती हूँ। धीरे धीरे मतलब कि ऐसा होता है धीरे धीरे आपका लेवल अच्छा होता जाता है, वही हो रहा है मेरे साथ। मैं मेकअप में थोड़ा सा और भी थोड़ा थोड़ा प्रो होती जा रही हूँ। तो गाइज़ अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कर दिया करो, कुछ नहीं होता। और फिर उसके बाद आपको मैंने अपना बेस कर लिया था। एक मिनट गाइज़, फुल बेस अभी नहीं हुआ है, बस फाउंडेशन और प्राइमर हुआ है। और इसके बाद मैंने अपने आईब्रोज़ को सेट कर लिया। सबसे मेन चीज़ रहती है गाइज़, अगर आप मेकअप नहीं भी कर रहे हो अपने ब्राउज सेट कर लो और टेंट वगैरह हल्का लगा के निकल दो तो एकदम लल्लन टाप लगोगे वैसे तो। तो आपको बस अपने ब्राउज सेट करना परफेक्टली सीखना होगा। मुझे भी बहुत टाइम लगा था। Day by day day by day आप प्रैक्टिस करते जाओगे तो आपको वो परफेक्ट हो ही जाएगा। फिर आपको कंसीलर लगाना है। मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर काफ़ी टाइम से यूज़ किया, वो बहुत ही अफोर्डेबल और परफेक्ट कंसीलर है। और आपको जहाँ जहाँ आपका dark area, under eyes, mouth area, forehead, तो इन सब जहाँ जहाँ आपका हाईलाइटिंग पॉइंट है वहाँ वहाँ कंसीलर अप्लाई करना है। कंसीलर अप्लाई करने के बाद बेकिंग ज़रूर कर लेना गाइज, नहीं तो आपके अंडर आइज क्रेजिंग आने लगेंगी और गर्मियों में तो बहुत ज़्यादा होने लगता है। तो दो मिनट लगा के लूज़ पाउडर उसको आपको रेस्ट छोड़ देना है, फिर उसको आपको फ्लफी ब्रश से डस्ट आउट कर देना है, जैसे मैं कर रही हूँ। और भाई स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाओगे तो आपका भी मेकअप मेरे जैसा परफेक्ट होगा। फिर मैं लिप टिंट अप्लाई कर रही हूँ एज अ ब्लशर। तो आपको कोई भी ब्लशर अप्लाई कर, आपको लिक्विड या क्रीम या पाउडर प्रोडक्ट अप्लाई कर सकते। फाइनली मेरा बेस हो चुका है। फिर मैं अपनी I look पे जाऊंगी, क्योंकि मैं I look eye liner bold करने वाली हूँ। तो मैं बस अपने ऑल ओवर लिड पे एक ट्रांजिशन कलर दे रही हूँ ब्राउन शेड लेके। तो बस आपको नॉर्मल ब्राउन शेड अप्लाई करना, बट आप एक बार में ज़्यादा उठा के अप्लाई मत करना, नहीं तो फिर वो अच्छे से ब्लेंड नहीं होता। थोड़े थोड़े अमाउंट में अप्लाई करना। फिर लोअर लिड पे भी वही ब्राउन शेड अप्लाई कर लेना। विंक आईलाइनर काफ़ी दिनों बाद मैं अप्लाई कर रही थी। और कभी भी ऐसा होता है जो आईलाइनर में परफेक्ट होंगे उन्हीं के साथ एक बार में दोनों बराबर लग सकती हैं, नहीं तो भाई मुझसे तो एक बार में दोनों आँखों में आईलाइनर बराबर नहीं लग पाती।
तो कुछ ना कुछ हैक वैक ट्राई करना पड़ता है इसकी वजह से। वो हैक आप सबके साथ शेयर करूँ तो आप लोग कमेंट ज़रूर करना। फिर उसके बाद नोज़ कॉन्टोरिंग नोज़ कॉन्टोर लगा लो यार, ब्रश ब्लेंडर मत यूज़ करके अपने फिंगर को यूज़ करो, कितने अच्छे से स्मूथली ब्लेंड हो जाता और नेचुरल कॉन्टोर लगता है। मतलब कॉन्टोर भी नहीं लगता, आपने नोज़ पे ज़्यादा कॉन्टोर करी हैवी। तो फिर मैंने लैक्मे का काजल अप्लाई किया है वाटरप्रूफ, बहुत बहुत एक स्ट्रोक अप्लाई किया है, एक दो स्ट्रोक। उसके बाद मैंने ब्रश से ब्लेंड कर दिया है। बहुत अच्छा सा लुक आया है स्मोकी सा, क्योंकि हमने एक ब्राउन ट्रांजिशन शेड अप्लाई कर रखा था लोअर लिड पे। उसके बाद वो ब्लैक काजल स्मर्च हुआ तो वो बहुत अच्छा लुक आया। एन वाई बे का मैंने फेक फॉल्सेस अप्लाई किए हैं और फेक फॉल्सेस कैसे अप्लाई करते हैं अगर आपको वो जानना है तो वो भी मुझे आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपके लिए एक शॉर्ट वीडियो ले आऊँगी। आज मैं फ़र्स्ट टाइम आपके सामने अप्लाई कर रही हूँ, नहीं तो मैं ऑफ कैमरा अप्लाई करती हूँ ज़्यादातर। ये सारे स्ट्रगल इतना सारा होता है। उसके बाद आप मस्कारा अप्लाई करना, आपका कोई भी फेवरेट मस्कारा अप्लाई कर सकते हो। मैंने मेबलिन का अप्लाई कर रही हूँ तो मैंने लोअर लैशेस पे अप्लाई किया फर्स्ट। और आपको फेक फॉल्सेस अप्लाई करने के बाद भी अपर लैशेस पे भी मस्कारा अप्लाई करना रहता है, क्योंकि ताकि वो आपकी लैशेस और फेक फॉल्सेस स्टिक हो जाए, एक इक्वल लगे। मैंने फिर लिक्विड हाइलाइटर लिया। लिक्विड हाइलाइटर डायरेक्ट आप अपने चिक्स पे मत अप्लाई करना, आप ऐसा करना कि अपने हैंड पे अप्लाई करके ब्लेंडर से या ब्रश से, मे बी ब्लेंडर से कुछ ज़्यादा अच्छे से ब्लेंड हुआ मेरा, क्योंकि ब्रश से इतना ज़्यादा अच्छा अप्लाई नहीं हो रहा था, तो ब्लेंडर अप्लाई करना आप। अगर आपको इनर कॉर्नर हाईलाइट करना पसंद है तो मुझे तो पसंद है गाइस लिटरली। अपने हाइलाइटर को लेके फिंगर के थ्रू अप्लाई कर लेना। लिप शेड चूज़ कर लीजिएगा अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग। मैंने तो अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग हॉट पिंक चूज़ किया है। और अगर ये मेकअप लुक अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। और वैसे तो ये माई ग्लैम का लिप शेड है, और अगर आपको मैं सारी की सारे प्रोडक्ट के लिंक सब प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में। फाइनल लुक मेरा अगर पसंद आए तो पर्पल हार्ट ज़रूर कमेंट करना।